आज को जो मैं अपना विशे लेके आया हूँ कि आपके गर के अंदर यह लिक्विड मनी है राजदन्ग हम कमाकी लाते हैं और दूद वाले को सबजी वाले को सब कुछ देना पड़ता है ना तो वो लिक्विड मनी को आप कहां पर रखेंगे मैंने देखी अपने पूराने वीडियो में आपको बताया था कि दक्षण और पस्चिव का कौना जितना महतुपूर होता है जहां पर हम सोना चांदी गहना और जमीन के कागजाद सब दक्षण और पस्चिव के कौने अथा नरत्य कौन में रखते हैं उसी परकार अपमारी लिक्विड मनी जो यह कह सकते हैं हमारी रोजमरा की जरूरतों को पूर्ती करने के लिए जो पैसे होते हैं उनको हम कहां रखें एक बहुत शंदार आपको बात बता रहा हूं छोटी-छोटी बातें आप यह द्यान में रखो कि आपका बहुत लाबदाइक होती है आपके घर के लिए बहुत अच्छी रहती है तो आज ही आप मैं जो यह वास्तो टिप्स बता रहा हूं आज आप ही यह कीजिए चोटा सा वास्तों हो सकता है आपकी किस्मत बदल देवे तो मैं बता रहा था कि लिक्विड मनी हम कहां रखें लिक्विड मनी को रखने के लिए सब से भढ़िया स्थान उत्तरफ़ दिशा नार्फ दिशा नौर्फ साइड है नार्फ मनी और साथ से पूर्व कि और उसको बोलते हैं जो जो उत्तरफ़ वाले दिवार वहां पर एक आप आलमरी बनवाई है उसमें आप उसको कुबें बनाते हैं वास्तु के जो देवताओं के स्थान होते हैं यक्ष गंधर वकिन्यत इनके स्थान होते हैं तो उनमें उत्तर देशा देवताओं की दिशा जो रक्ष राज कुबिर की दिशा होती है वो हमारे धनके रक्षक करने वाले होते हैं वो देवताओं के भी धनकी रक्षा करते हैं तो दोस्तों वहाँ पर एक अलमारी बनाईए वहाँ लिक्वीड मनी रखिए देखिए आपके ये लिक्वीड मनी दीरे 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 कैसे यह बढ़ती जाएगी और आपको खुद को अच्छा लगेगा ऐसे ही मेरे दूसरे छोटी छोटे नए वास्तू टिप्स आपके लिए जाना चाहते हैं तो मेरे से लगातार जुड़े रही है और सबसे पहले मेरे वीडियो आप देखना चाहते हैं तो यह जो सब्सक्र